सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। क्लास के हम शुरुआत करेंगे और आज नई यूनिट पढ़ेंगे। नई यूनिट कौन सी रहेगी एक बार सिलेबस देख लेते हैं अपन। देखो इधर, हाँ ये रहा। ये जो नई यूनिट है अपनी ग्रेजुएशन लेवल की आपके बोटनी वाले पोर्शन की रहेगी। यूनिट का नाम है Reproduction in higher plant और छठे नंबर की ये यूनिट है। हायर प्लांट में आपको क्या देखना है, रिप्रोडक्शन देखना है, यानी उच्च पादपों में जनन देखना है। तो देखो यहाँ पर हमें पढ़ना क्या क्या होगा इस यूनिट में। देखिए वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल, यानी कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन, पोलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन, परागण और निषेचन, एम्ब्रियोजेनेसिस यानी भ्रूणकी। इतनी सारी चीज़ें हमें इस यूनिट के दौरान पढ़नी होंगी, ठीक है। आप सबको पता है कि जब हम प्लांट किंगडम स्टार्ट करते हैं तो आपको एल्गी पढ़नी पड़ती है, फंज एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म, angiosperm, ये सारी चीज़ें पढ़नी होती हैं। लेकिन यहाँ पर बंदा क्या कह रहा है, आपको ये कह रहा है कि हायर प्लांट्स पे रिप्रोडक्शन बताइए, यानी उच्च पादपों में जनन पढ़ना है आपको। यहाँ पर उच्च पादप, इनमें सब में से जो एडवांस्ड है वो क्या है, angiosperm है। सबसे एडवांस्ड पूछ रहा है तो यहाँ पर हमें angiosperm के बारे में पढ़ना होगा। angiosperm यानी आवृतबीजी, और जैसे ही मैं आवृतबीजी बोलूँ तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन पढ़ना होगा, पुष्पीय पादपों की भ्रूणकी पढ़नी होगी। लेकिन एक बात बता दूँ, पुष्पीय पाद, जो पुष्पीय प्लांट है, flowering plant है, उनकी यहाँ पर मॉर्फोलॉजी नहीं पढ़नी, आकारिकी नहीं पढ़नी, लेकिन फिर भी हम फ्लावर की थोड़ी सी स्ट्रक्चर को देखते हुए चलेंगे, क्योंकि फ्लावर के जो पार्ट हैं वो यहाँ पर लैंगिक जनन में काम आएंगे, ठीक है। तो शुरुआत करें, अरे करें क्या, देखो यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। आवृतबीजी पादपों की भ्रूणकी यानी embryology of angiosperm. Animal embryology मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा दी है, नहीं देखे हैं वीडियोस तो देखिए और अच्छी तरीके से नोट्स बनाएं, वहाँ से क्वेश्चन बाहर नहीं हो सकता। जब आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे ना एम्ब्रियोलॉजी को तो आपको कॉन्फिडेंस आने लग जाएगा, क्वेश्चन तो बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि मैंने पॉइंट टू पॉइंट करवाई है, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग करवाई है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आवृतबीजी पादपों की भ्रूणकी पढ़ना पड़ेगा, या फिर ऐसे कह दूं कि flowering plant में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे, पुष्प पादपों में लैंगिक जनन पढ़ेंगे, एक ही बात है। तो देखो शुरुआत करते हैं। भारतीय पादप भ्रूणकी यानी प्लांट एम्ब्रियोलॉजी विज्ञान की जो जनक है वो प्रोफेसर पी माहेश्वरी हैं, ठीक है। एम्ब्रियोलॉजी हिंदी में इसको आपको पता ही है कि भ्रूणकी कहा जाता है। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत उन सभी घटनाओं का अध्ययन किया जाता है जो कि भ्रूण के विकास में क्या होते हैं, सहायक होते हैं, ठीक है। तो वो क्या कहलाती है, भ्रूणकी यानी एम्ब्रियोलॉजी कहलाती है। Embryo पढ़ेंगे। Embryo को आपको पता ही कि हिंदी में भ्रूण कहा जाता है। बीज में पाए जाने वाली वह रचना जिससे भविष्य में क्या होता है, पादप का निर्माण होता है। आप सबको पता है कि Embryo से ही क्या होता है, नए प्लांट का निर्माण होता है। Embryo से ही क्या होता है, नए ऑर्गेनिज्म का निर्माण होता है। होता है कि नहीं होता? अरे होता है ना। देखो ये क्या है, एक seed है, उस seed के बीच में आपको जो नजर आ रहा है ये क्या है, Embryo है। और Embryo से क्या बनता है, प्लांट बनता है। और Embryo से ही एनिमल में क्या बनता है, ऑर्गेनिज्म बनता है, है ना। अब देखिए कैप्सेला को typicalangiosperm माना गया है। कैप्सेला को क्या माना गया है, typicalangiosperm. टिपिकल यानी एक प्रारूपिक angiosperm, प्रारूपिक आवृतबीजी माना गया है। आप सबको पता है कि आवृतबीजी तो बहुत सारे होते हैं, सारे आवृतबीजी को आप नहीं पढ़ सकते, तो एक typicalangiosperm को यहाँ पर हम क्या करेंगे, पढ़ेंगे, एक प्रारूपिक आवृतबीजी को पढ़ेंगे, और वो कौन सा रहेगा, कैप्सेला रहेगा। ठीक है, क्योंकि एक को पढ़ लेंगे तो सारे वैसे ही होते हैं, उसमें सारे करेक्टर क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, होते हैं कि नहीं होते, होते हैं। देखो इधर, क्योंकि इसमें अधिकांश महत्वपूर्ण यानी आवृतबीजी angiosperm के क्या पाए जाते हैं, लक्षण पाए जाते हैं। कैप्सेला एक खरपतवार के रूप में हिमालय क्षेत्रों में क्या करता है, वृद्धि करता है। शीत ऋतु, शीत ऋतु यानी विंटर सीजन के बारे में बात कर रहे हैं कि जो कैप्सेला है वो एक खरपतवार के रूप में हिमालय में क्या करता है, वृद्धि करता है। कौन से सीजन में करता है, विंटर सीजन में करता है, यानी शीत ऋतु में करता है। ये एक द्विगुणित पादप है, द्विगुणित यानी टू एन पादप है। ये मूल यानी रूट, तने यानी स्टेम, पत्ती यानी लीफ में क्या रहता है, विभक्त रहता है, डिवाइड रहता है। स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट यानी बीजाणुद्भिद। इन पादपों के जीवन चक्र में क्या पाया जाता है, पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है, यानी अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है बीजाणुद्भिद। ठीक है, बीजाणुद्भिद यानी डिप्लोइड, यानी बीजाणुद्भिद कैसा होता है, टू एन होता है। पीढ़ी एकांतरण से क्या समझ में आया भाई, पीढ़ी एकांतरण का मतलब है कि इनमें एक पीढ़ी स्पोरोफाइट होती है, उसके बाद में दूसरी पीढ़ी रिपीट होगी जो कि गैमेटोफाइट होती है, फिर स्पोरोफाइट होगी, फिर गैमेटोफाइट होगी, फिर स्पोरोफाइट होगी, फिर गैमेटोफाइट होगी, यानी बीजाणुद्भिद होगी, युग्मकोद्भिद होगी, फिर बीजाणुद्भिद होगी, फिर युग्मकोद्भिद होगी। इस तरीके से पीढ़ी एकांतरण देखने को मिलता है आवर्त बीजियों में। आगे देखिए, प्रथम पीढ़ी, जो प्रथम पीढ़ी है उसका मुख्य पादप शरीर कैसा होता है, द्विगुणित बीजाणुद्भिद यानी डिप्लोइड स्पोरोफाइट, द्विगुणित यानी टू एन, जो कि दीर्घजीवी स्वपोषी यानी ऑटोट्रोफिक। ये मूल यानी रूट, स्तंभ और पर्ण में क्या होता है, विभेदित होता है। यानी जो angiosperm है उनमें जो प्रथम पीढ़ी होती है वो कैसी होती है, स्पोरोफाइट, द्विगुणित स्पोरोफाइट, द्विगुणित बीजाणुद्भिद। इसका मतलब होता है जो पहली पीढ़ी होती है वो टू एन होती है।
वो स्तंभ और पर्ण में क्या होती है, स्तंभ हो गया, रूट हो गया, पर्ण यानी लीफ हो गया, उसमें क्या होती है, विभेदित होती है। साथ में ये दीर्घजीवी होते हैं और कैसे होती है, ऑटोट्रॉफिक होती है यानी स्वयंपोषी होती है। आप याद रखेंगे कि angiosperm की प्रथम पीढ़ी कैसी होती है, टू एन होती है। क्वेश्चन पूछा जाता है, पहले तो पहली बात तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि आवर्त बीजों में जो प्रथम पीढ़ी है वो बीजाणुद्भिद है या फिर युग्मकोद्भिद है, तो आप टिक करोगे क्या है, बीजाणुद्भिद है। बीजाणुद्भिद आते ही आपके माइंड में होना चाहिए वो कैसी होगी, टू एन होगी। और जैसे ही युग्मकोद्भिद है यानी गैमेटोफाइट है, और गैमेट आपको पता है कि गैमेट तो हैप्लोइड होते हैं, तो ये गैमेटोफाइट है वो पीढ़ी कैसी होती है, हैप्लोइड होती है, अगुणित होती है, ठीक है। अब देखो दूसरी पीढ़ी, जो दूसरी पीढ़ी है यानी अगुणित युग्मकोद्भिद यानी हैप्लोइड गैमेटोफाइट द्वारा निरूपित होती है, जो कि अल्पजीवी और अत्यंत क्या होती है, हरासित होती है। जबकि वो स्पोरोफाइट तो दीर्घजीवी थी और कैसी थी, ऑटोट्रॉफिक थी, जबकि ये कैसी है, अल्पजीवी और अत्यंत हरासित है। तो आपको समझ में आ गया है कि इनमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है, पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है। पहले क्या आती है, स्पोरोफाइट आती है, और उसके बाद में क्या आती है, गैमेटोफाइट आती है, फिर स्पोरोफाइट आएगी और फिर क्या होगी, गैमेटोफाइट आएगी। इस तरीके से पीढ़ी एकांतरण यहाँ पर क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। रिप्रोडक्शन एक ऐसी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, यानी जो जनन है आप सबको पता है कि एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है, महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, जिसके बिना कोई भी जाति लंबे समय तक उत्तरजीविता प्रदर्शित नहीं कर सकती। एक ऑर्गेनिज्म जनन द्वारा अपनी संख्या को क्या करता है, इंक्रीज करता है। अरे करता है कि नहीं करता? इंक्रीज कैसे होगी संख्या, जब जनन होगा, और जब जनन होगा तो जीवों की उत्तरजीविता लंबे समय तक क्या होती है, बनी भी रहती है। किस तरीके से देखो, मान लीजिए ये कोई एक समष्टि है, क्या है, समष्टि है यानी कोई कम्युनिटी है, और इसमें बहुत सारे यहाँ पर ऑर्गेनिज्म यानी जीव पाए जाते हैं। मान लो यहाँ पर क्या होते हैं, जीव पाए जाते हैं। ये जीव आपस में जनन नहीं करते हैं, तो ये जीव अपने एक, एक टाइम के बाद ये जीव तो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, और इनके बीच में जनन हुआ नहीं तो ये समष्टि तो क्या हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी। अरे नष्ट होगी कि नहीं होगी, हो जाएगी। तो इनके बीच में जनन होना जरूरी है ताकि इन जीवों की उत्तरजीविता क्या रहे, बनी रहे, है ना। अरे भाई जनन होगा तभी तो नए ऑर्गेनिज्म आएंगे, नए जीव आएंगे, है ना, आएंगे कि नहीं आएंगे, तभी जीवों की उत्तरजीविता क्या रहती है, बनी हुई रहती है। तो जनन जरूरी है कि नहीं जरूरी है उत्तरजीविता के लिए, जरूरी है ना। और जैसे ही आपको पता है कि जनन करते हैं तो जीवों की संख्या क्या होती है, इंक्रीज होती है, है ना। और ह्यूमन बीइंग को इतनी ज़्यादा इंक्रीज नहीं करनी, ऑलरेडी क्या है, बहुत ज़्यादा हो रखी है। अब देखो इधर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी लैंगिक जनन। लैंगिक जनन से नई विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसके कारण जीवों की उत्तरजीविता क्या होती है, बढ़ती है। विभिन्नताएं किसके लिए जिम्मेदार होती है, विकास के लिए जिम्मेदार होती है। यानी विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं कौन से जनन के द्वारा, तो आप कहोगे लैंगिक जनन के द्वारा विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं और ये विभिन्नताएं विकास यानी इवोल्यूशन के लिए क्या होती हैं, सहायक होती हैं। ठीक है, ध्यान रखोगे ये दोनों ही चीज़ें क्या है, महत्वपूर्ण है। ऐसे बॉक्स में आपको बंद करके स्टार लगा लेना है, ऐसे ऐसे, ठीक है, इम्पॉर्टेंट है। अब मुझे एक बात बताओ, लैंगिक जनन होगा, अरे लैंगिक जनन होगा, मान लीजिए ये दो जीव हैं, इनके बीच में लैंगिक जनन हुआ तो तीसरा जीव यहाँ पर प्रोड्यूस होगा कि नहीं होगा, हो जाएगा ना। तो इस जीव की उत्तरजीविता के लिए इन दोनों का रिप्रोडक्शन करना जरूरी है। अगर इन दोनों के बीच में रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो ये जीव नया आएगा क्या, नहीं आएगा ना, नहीं आएगा तो जनरेशन आगे नहीं बढ़ेगी, जनरेशन आगे नहीं बढ़ेगी और फिर ये एक टाइम पर ये दोनों मर जाएंगे, फिर ये नहीं आया तो फिर ये समष्टि यहीं पर क्या हो जाती है, एंड हो जाती है। तो इनके बीच में रिप्रोडक्शन करना ज़रूरी है ताकि आ, नया ऑर्गेनिज्म आए, और जब नया ऑर्गेनिज्म आता है तो बहुत सारी विभिन्नताएं होती हैं और विकास के लिए जिम्मेदार होती हैं वो विभिन्नताएं। एक चीज़ याद रखना, मान लीजिए सुनना है आपको, जैसे कि ये एक ह्यूमन बीइंग के बारे में बात कर रही हूँ, ये एक अलग कास्ट का है और ये एक अलग कास्ट का है, इन दोनों की शादी हो जाए और इनके बीच में रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है, तो यहाँ पर जो जीव प्रोड्यूस होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, बजाय ये सेम कास्ट के हैं, ये सेम कास्ट के, इनके बीच में रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है और यहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है वो इसकी कंपैरिजन में, मतलब यानी इसकी कंपैरिजन में ये वाला ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ये थोड़ा कम स्ट्रॉन्ग होता है। इसका मतलब ये नहीं कि मैम ये ऐसे बोल रही कि इंटरकास्ट मैरिज कर लो, ना ना, सिर्फ मैंने बताया है, है ना। वो तो आपको पता है कि नॉर्मल फैमिलीज में इस तरीके की चीज़ें अलाउ नहीं होती, है ना, लेकिन ये एक मैंने science की तरीके से एक फैक्ट बताया है आपको, ठीक है, बाकी वास्तविकता से इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आवृतबीजी पादपों में लैंगिक जनन पुष्पों यानी फ्लावर के द्वारा होता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, पहले भी मैंने आपको बता दिया कि जो पुष्प पादप है उनमें लैंगिक जनन किस, लैंगिक जनन है, यानी लैंगिक जनन आवृत बीजियों में पुष्पों के द्वारा होता है। पुष्प एक प्रकार का रूपांतरित यानी मॉडिफाइड निश्चित वृद्धि वाला प्ररोह यानी डिटर्मिनेट शूट है, निश्चित वृद्धि वाला है, ठीक है, जिससे अत्यंत सघन यानी कंडेंस्ड इंटरनोड यानी पर्व क्या होते हैं, पाए जाते हैं। वह पत्तियां रूपांतरित हो विभिन्न पुष्प पादपों का क्या करती है, निर्माण करती है। भाई पत्तियां रूपांतरित होकर के विभिन्न पुष्प भागों का निर्माण करेंगी। और पुष्प के कौन कौन से भाग होते हैं, देखिए यहाँ पर बाह्य दल यानी सेपल, दल यानी पेटल, पुंकेसर यानी स्टेमन और स्त्री केसर यानी कार्पल, ये चार भाग है, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों याद रखोगे, कई जगह आपको सेपल ही लिखा हुआ मिल जाएगा, कई जगह आपको पेटल ही लिखा हुआ मिल जाएगा, कई जगह स्टेमन, कई जगह कार्पल। कार्पल स्त्री केसर को आपको पता है अंडप भी कहते हैं, है ना। तो ये हिंदी और इंग्लिश दोनों शब्दों को क्या करोगे, याद रखोगे। पुष्प के भाग, पुष्प जिस वृंत पर लगा हुआ होता है उसे क्या कहा जाता है, पुष्प वृंत यानी पेडिकल कहा जाता है। पुष्प वृंत का शीर्ष भाग चौड़ा होकर के पुष्पासन यानी थैलेमस बनाता है। देखिए ये एक पुष्प है, पुष्प जिस भाग पर लगा हुआ है वो कैसा है, पुष्प वृंत यानी पेडिकल है। और इसके ऊपर, इसके ऊपर ये क्या है, अरे भाई इसके ऊपर फ्लावर है। और पुष्प वृंत का ये जो शीर्ष भाग है ये चौड़ा होकर के क्या बनाता है, पुष्पासन यानी थैलेमस बनाता है। पुष्प के चारों भाग इसी पुष्पासन यानी थैलेमस पर क्या होते हैं, विराजमान होते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक प्रारूपिक पुष्प यानी टिपिकल फ्लावर में चार प्रमुख भाग पाए जाते हैं जो कि पुष्पासन पर पाए जाते हैं। जो क्या होते हैं, पुष्पासन पर पाए जाते हैं। आप सबको पता है कि यहाँ पर टिपिकल फ्लावर ले रहे हैं अपन, उसके बारे में पढ़ रहे हैं। उसके चार प्रमुख भाग पाए जाते हैं जो कहाँ पर विराजमान होते हैं, पुष्पासन यानी थैलेमस पर विराजमान होते हैं। यहाँ पर ये जो प्रारूपिक पुष्प है ये कैसा है, बाइसेक्सुअल यानी बाइसेक्सुअल यानी द्विलिंगी है, है ना। बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज को इंग्लिश में calyx कहा जाता है। सबसे बाह्य चक्कर है यानी सबसे बाहर का, पुष्प का सबसे बाहर का जो चक्कर है वो बाह्य दलपुंज है। और अगर इसकी इकाई की बात की जाए तो वो कैसी होती है, सेपल। और ये सहायक चक्कर होता है, इसे के से डिनोट किया जाता है, ठीक है, के से डिनोट किया जाता है कि इसको बाह्य दलपुंज को इंग्लिश में इसको calyx कहा जाता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों आप क्या करोगे, याद करोगे। यहाँ पर दलपुंज इसको corolla कहा जाता है। ये जो दलपुंज है ये बाह्य दलपुंज के भीतर स्थित होता है और इसकी इकाई है वो दल यानी पेटल है। ये क्या है, सहायक चक्कर है। ये भी सहायक चक्कर है और ये भी सहायक चक्कर है। इसको सी से डिनोट किया जाता है जबकि इसको के से डिनोट किया जाता है। दोनों ही क्या है, सहायक चक्कर है। कहने का मतलब ये लैंगिक जनन में भाग नहीं लेते लेकिन सहायक होते हैं। तीसरा यहाँ पर पुमंग यानी androecium है। पुष्प का नर जननिक भाग है। अगर इसकी इकाई के बारे में बात करें तो वो स्टेमन होता है। ये आवश्यक चक्कर है, इसको ए से डिनोट किया जाता है। इसको ए से क्या किया जाता है, डिनोट किया जाता है। अगला यहाँ पर देखिए जायांग।
gynoecium बोला जाता है। ये पुष्प का मादा जननिक भाग है और अगर इसकी इकाई के बारे में हम यहाँ पर बात करें तो वो क्या है, अंडप यानी कार्पेल यानी स्त्री केशर है, है ना, और इसको जी से डिनोट किया जाता है। तो ये चारों के चारों आप क्या करोगे, याद रखोगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों याद रखोगे। अब देखना, पुमंग और जायंग ये दोनों आवश्यक चक्कर है, आवश्यक चक्कर है यानी लैंगिक जनन में सिर्फ और सिर्फ ये ही भाग लेते हैं। ऊपर वाले दो बाह्य दलपुंज और दलपुंज ये सहायक चक्कर होते हैं, लैंगिक जनन में भाग नहीं लेते लेकिन सहायक होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये स्ट्रक्चर है फ्लावर की, ठीक है। मैंने कलरफुल लिया है तो हम कलरफुल पढ़ेंगे। ये देखो, देखो पुष्प जिस वृंत पर लगा हुआ होता है उसको पेडिसल कहा जाता है, पेडिसल पुष्प वृंत, ठीक है। ये जो फूला हुआ भाग नजर आ रहा है आपको पता है ये क्या होता है, थैलेमस होता है। थैलेमस पर ही पुष्प के चारों भाग क्या होते हैं, विराजमान होते हैं। अब देखो ये जो ग्रीन वाला आपको नजर आ रहा है ये सेपल होता है, इसका कलर कैसा होता है, हरा होता है। सेपल बाह्य दल, बाह्य दल होता है। ये क्या होता है, सहायक चक्कर होता है। आपको पता है ना, ये सहायक चक्कर होता है, लैंगिक जनन में भाग नहीं लेता लेकिन क्या होता है, सहायक होता है। अब देखिए ये है पेटल, ये क्या है, पेटल। पेटल को हिंदी में दल कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये देखो, ये ऊपर वाला ये जो है ये स्टिग्मा है, ये यहाँ पर स्टाइल है और ये है वो क्या है, ये वाला मतलब ये ओवरी यानी अंडाशय है, ये वर्तिकाग्र है, ये वर्तिका है, ये ओवरी है, ये पिस्टल के भाग है यानी अंडप के भाग है। कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, ठीक है, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय, ठीक है। ये देखो ये जो आपको स्ट्रक्चर नजर आ रही है इस तरीके से, इसको कहा जाता है फिलामेंट। इसको क्या कहा जाता है, फिलामेंट कहा जाता है। और ऊपर इस तरीके से आपको नजर आ रही है स्ट्रक्चर, ये क्या है, एंथर यानी परागकोश है जो कि स्टेमन के भाग है। स्टेमन पुंकेसर, पुंकेसर के दो भाग हैं, एंथर यानी परागकोश, फिलामेंट यानी पूतंतु। ये दोनों मिलकर के किसका निर्माण करते हैं, स्टेमन का यानी पुंकेसर का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो ये ओवल हो ही गया, बीजांड हो गया, ओके। तो ये जो स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रही है ये किसकी, एक फ्लावर की है। अच्छे से क्लियर हो गया ना फ्लावर आपके, हम्म। तो ये था। अब देखो यहाँ पर पेटल जो दल है भाई, पेटल यानी दल, ये कैसे होते हैं, कलरफुल होते हैं। परागण के लिए कीटों को क्या कर सक, क्या करते हैं, आ, आकर्षित करते हैं, यानी भाई कलरफुल है तो कीट इनकी तरफ क्या होगा, अट्रैक्ट होगा, और ये परागण के लिए क्या होता है, ज़रूरी होता है। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर था, थोड़ा सा इसको भी देख लो, वैसे तो वैसा ही है, बस ये मैंने बनाने में थोड़ी गड़बड़ कर दी। कैसे कर दी, देखो ये जो पार्ट है ना, ये यहाँ से नहीं होंगी, ये जो वाला भाग है वो सीधा का सीधा यहाँ पर टिकेगा इस थैलेमस पे। तब मैंने वहाँ पर एक कलरफुल डायग्राम ऐड कर दिया। बाकी ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता ही दी हैं, है ना। अब देखो यहाँ पर हम टर्मिनोलॉजी देखेंगे। देखो आगे की जो क्लास है उसके लिए ज़रूरी है कि ये टर्मिनोलॉजी आपको आनी चाहिए। अगर ये याद नहीं है तो आगे की क्लासेस आपको समझ में नहीं आएंगी। तो ये शब्दावली है, अच्छी तरीके से आप इन चीज़ों को याद कर लेना, है ना, याद ही कर लेना, दिमाग में बैठा लेना। अब देखो अंडप, अंडप को गुरु बीजाणु पर्ण कहा जाता है। अंडप को गुरु बीजाणु पर्ण कहा जाता है, यानी मेघा स्पोरोफिल कहा जाता है। पुंकेसर, इसको लघु बीजाणु पर्ण कहा जाता है, यानी माइक्रोस्पोरोफिल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माइक्रोस्पोरोफिल कहा जाता है। बीजांड, ये गुरु बीजाणुधानी, बीजांड यानी गुरु बीजाणुधानी, इसको मेगा स्पोरेंजियम कहा जाता है। परागकोश लघु बीजाणुधानी, और या फिर लघु बीजाणुधानी को आपको पता है कि परागधानी भी कहा जाता है, लिख लेना यहाँ पे परागधानी, इसको माइक्रोस्पोरेंजियम कहा जाता है। भ्रूणकोश, इसको मादा युग्मकोद्भिद यानी फीमेल गैमेटोफाइट कहा जाता है। परागकण, इसको लघु बीजाणु यानी माइक्रोस्पोर कहा जाता है, ठीक है। अंडा, इसको मादा युग्मक यानी फीमेल गैमेट कहा जाता है। परागकण जो कि पराग नलिका युक्त हो उसको मेल गैमेटोफाइट कहा जाता है। ये जो परागण है वो नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका है। कौन? परागण है वो नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होती है। अब देखो आप यहाँ पर ऐसे भी बोल सकते हो कि मैडम यहाँ पर जो परागण है इसको तो आपने लघु बीजाणु यानी माइक्रोस्पोर कहा और यहाँ पर इस परागण को नर युग्मकोद्भिद कहा, लेकिन मैंने क्या कहा, ये पराग नलिका युक्त है तब इसको नर युग्मकोद यानी मेल गैमेटोफाइट का। तो ये सारी जो टर्मिनोलॉजी आप क्या करेंगे, याद करेंगे, दो तीन चार बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगी। यहाँ पर देखो टॉपिक अपना यहाँ से स्टार्ट होगा, ये सारी बेसिक सी चीज़ें जो बताई थी, अब यहाँ से अपना टॉपिक स्टार्ट होगा जनन, रिप्रोडक्शन, ठीक है। एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा जीव अपने समान प्रत्यय यानी कॉपीज का क्या करता है, निर्माण करता है। क्या करता है, निर्माण करता है। आप सबको पता है कि जनन के द्वारा क्या बनती है, कॉपीज ही बनती है, है ना। नोट, पुष्प पादप का लैंगिक प्रदर्शन यानी सेक्सुअल डिस्प्ले है, जो कि पादप की जननिक सफलता यानी रिप्रोडक्टिव सक्सेस को क्या करता है, बढ़ाता है। मुझे एक बात बताओ, मतलब आपके आसपास, आपके आसपास क्यों, मान लो कि एक गार्डन है छोटा सा, उस और उसमें बहुत सारे फ्लावर लगे हुए हैं, बहुत सारे फ्लावर लगे हुए हैं, लेकिन कोई एक ऐसा फ्लावर होगा जिस पर आपकी नज़र पड़ेगी जो उसमें सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, है ना, सबसे ज़्यादा क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा, सबसे जो खूबसूरत होगा, उसकी तरफ कीट क्या होंगे, ज़्यादा आकर्षित होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? तो वो आपको पता ही है कि वो जनन के लिए क्या होती हैं, सफलता ही एक तरीके की, है ना। पुष्प पादप का लैंगिक प्रदर्शन यानी एक सेक्सुअल डिस्प्ले, वो फ्लावर एक तरीके का सेक्सुअल डिस्प्ले हो गया, किसके लिए, कीट के लिए, जो कि पादप की जननिक सफलता को क्या करता है, बढ़ाता है, यानी रिप्रोडक्टिव सक्सेस को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। अब देखो ये जो डायग्राम आपको नजर आ रहा है ये किसका है, पुंकेसर का है। किसका है भैया, पुंकेसर, है ना। और पुंकेसर के दो पार्ट होते हैं और ये परागकोश है जो कि द्विपालित होता है। देखो इस तरीके से द्विपालित होता है, इसको परागकोश कहा जाता है। ये नीचे जो स्ट्रक्चर नजर आ रही है इसको पूतंतु यानी फिलामेंट कहा जाता है। पुंकेसर यानी माइक्रोस्पोरोफिल, ठीक है, याद कर लोगे ना इस तरीके से। अब यहाँ पर देखिए ये डायग्राम भी आप देखिए, ये जो डायग्राम है वो स्त्री केसर यानी अंडप का है और आपको पता है कि स्त्री केसर को क्या कहा जाता है, मेघा स्पोरोफिल कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मेघा स्पोरोफिल। इसको क्या कहा जाता है, माइक्रोस्पोरोफिल कहा जाता है, ठीक है। मेघा यानी बड़ा होता है, अरे बड़ा कौन होता है, स्त्री बड़ी होती है ना, तो ऐसे याद कर लेना। अब देखो ये ऊपर वाला पार्ट है, ये क्या होता है, वृत्तिकाग्र, इसको इंग्लिश में स्टिग्मा कहा जाता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों याद करोगे, मैंने पहले ही बता दिया। वृत्तिका इसको स्टाइल कहा जाता है। अंडाशय, ये अंडाशय है, इसको ओवरी कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये आपको जो नज़र आ रहा है ये अंडाशय है यानी ओवरी है। ओवरी के अंदर क्या पाया जाता है, ये बीजांड पाया जाता है यानी ओव्यूल पाया जाता है। और बीजांड के अंदर भ्रूण कोश, ये भ्रूण कोश है, ठीक है। और भ्रूण कोश के अंदर ये जो आपको नज़र आ रही है ये अंडा यानी embryo है। और ये जो भ्रूण कोश यानी एम्ब्रियो सेक है, भ्रूण कोश के अंदर साधारणतः सात कोशिकाएं पाई जाती हैं। अब ये सात कोशिकाएं किस तरीके से पाए जाते हैं, जब आगे की क्लासेस आएंगी तो वहाँ पर समझ में आ जाएंगी। बस अभी आप इतना ही याद रख लेना कि भ्रूण कोश के अंदर साधारणतः सात कोशिकाएं क्या होती हैं, पाई जाती हैं। ये जो डायग्राम था वो मेगा स्पोरोफिल का था यानी स्त्री केसर का था, ठीक है, हो गया। ऊपर की तरफ वर्तिकाग्र होती है, बाद में ये वर्तिका है, ये अंडाशय है और अंडाशय के अंदर बीजांड होता है, बीजांड के अंदर भ्रूण कोश होता है, भ्रूण कोश के अंदर क्या होता है, अंडा होता है। तो ये था डायग्राम, तो अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपके, है ना।
सारी चीज़ें। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दी हैं, एक बार फिर से देख लो। देखो मैंने आपको बताया है angiosperm की एम्ब्रियोलॉजी, या फिर कह दो कि sexual reproduction in flowering plant. इसमें आपको एम्ब्रियोलॉजी क्या होती है, Embryo kya hota है, यहाँ पर जो हम पढ़ेंगे वो कैप्सिला typicalangiosperm के बारे में पढ़ेंगे। उसमें पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है, स्पोरोफाइट, गैमेटोफाइट, फिर स्पोरोफाइट आ जाएगा, फिर गैमेटोफाइट आ जाएगा। जो स्पोरोफाइट है वो बीजाणुद्भिद होता है, गैमेटोफाइट होता है वो कैसा होता है, अगुणित यानी हैप्लोइड होता है। फिर रिप्रोडक्शन के बारे में देखा, ठीक है, पुष्प के भाग हमने देख लिए और ये टर्मिनोलॉजी जो कि हमने पढ़ ली, ठीक है। और यहाँ पर अपना चैप्टर क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। ये वाला, ये क्लास यहाँ पर क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। भाई चैप्टर तो हमने स्टार्ट ही किया है, वो तो चलेगा लंबा अपना। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।